नमस्ते छात्रों, आज हम कक्षा नौ की जो किताब है स्पर्श भाग एक, इस किताब में काव्य खंड में जो पहला काव्य है इसका आज हम अध्ययन करने वाले हैं। पिछले वीडियो में हमने रैदास के पद इसका अध्ययन किया था। उसमें जो पहला पद था वो पहला पद हमने देखा था। आज इस वीडियो में रैदास का जो दूसरा पद है उस दूसरे पद के बारे में जानकारी प्राप्त करने वाले हैं। तो पिछले वीडियो में हमने देखा था कि रैदास भगवान को, ईश्वर को कहते हैं कि हे भगवान, हे ईश्वर, आप कैसे छूटेगी जो तुम्हारे नाम की रट मुझे लगी है, यानी कि तुम्हारी भक्ति करने की आदत जो मुझे लगी है, हाँ, वो आदत कैसे छूटेगी, क्योंकि मैं अभी ईश्वरमय हो गया हूँ। मेरे पूरे शरीर में, शरीर के पूरे हिस्से में, रक्त के हर एक बूंद में आपकी भक्ति क्या हो गई है, समा गई है। और यह बताते हुए कवि रैदास कुछ उदाहरण भी देते हैं, जैसे कि चंदन पानी में घुल मिल जाता है और पानी के हर एक बूंद से चंदन की बास आने लगती है, खुशबू आने लगती है। तब जिस प्रकार चंदन पानी में घुल मिल जाता है, उसी प्रकार मेरे पूरे शरीर में या मैं पूरे विश्व, सॉरी, ईश्वर में हो गया हूँ और ईश्वर या भगवान मेरे पूरे शरीर में समा गया है। तो इसी प्रकार कवि रैदास या संत रैदास कुछ उदाहरणों के द्वारा प्रभु के बारे में, ईश्वर के बारे में वो बताने की कोशिश करते हैं। और अपने भगवान, अपने प्रभु किसी मंदिर मस्जिद में नहीं है, तो मेरे अपने अंदर है और हर काल में रहेंगे, हर हाल में रहेंगे और वो मुझसे श्रेष्ठ रहेंगे। ऐसे यहाँ पहले पद में कवि रैदास हमें बताते हैं। तो आगे हमें कवि रैदास का जो दूसरा पद है वो दूसरा पद हमें देखना है। तो पहले उस पद का हम क्या करेंगे, रीडिंग करेंगे। तो दूसरे पद में कवि रैदास लिखते हैं, ऐसी लाल तुझ बिन कौन करे, ऐसी लाल तुझ बिन कौन करे, गरीब निवाजू गुसैया मेरा माथे छत्रु धरे। गरीब निवाजू गुसैया मेरा माथे छत्रु धरे, जाकी छोती जगत कऊ लागे ता पर तुम्ही ढरे।
निचहु ऊंच करे, निचहु ऊंच करे, मेरा गोविंदु काहू ते न डरे। नामदेव कबीर तिलोचनु सदना सैन तरे, कही रविदास सुनुहु रे संतहु हरिजीव ते सभे सरे। तो इसी प्रकार कवि रैदास इन्होंने इस दूसरे पद में हम्म, ब्रज भाषा का उपयोग किया है। वह कुछ राजस्थानी है, कुछ खड़ी बोली है, कुछ उर्दू शब्द का भी इसमें उपयोग किया है। तो इस प्रकार कवि रैदास दूसरे पद में हमें भगवान के महिमा का वर्णन किया हुआ दिखाई देता है, यानी कि भगवान के जो महत्व है उस महत्व को इस दूसरे पद में बताया है। भगवान की जो अपार उदारता है, जो कृपा है, वो इस पद में उन्होंने दिखाई है। यानी कि भगवान ही विश्व के सभी जीवों पर क्या करते हैं, कृपा करते हैं। जो उनका समदर्शी स्वभाव है, वह समदर्शी स्वभाव का वर्णन इस दूसरे पद में हमें दिखाई देता है। भगवान ने कभी किसी के साथ भेदभाव नहीं किया है। देखो, जब मनुष्य का जन्म होता है या मनुष्य का निर्माण होता है तो भगवान ने हर एक को सभी देने की कोशिश की है। भगवान ने कभी भी किसी के साथ भेदभाव नहीं किया है। तो इसी का वर्णन इस दूसरे पद में कबीर रैदास ने किया हुआ हमें दिखाई देता है। तो एक एक पंक्ति हम देखेंगे। तो पहली जो पंक्ति है, उस पहले पंक्ति में कबीर रैदास कहते हैं, ऐसी लाल, लाल मतलब स्वामी, लाल मतलब स्वामी या भगवान ईश्वर, ऐसे उन्होंने कहा है। तो तुझ बिन कौन, कौन मतलब कौन, कौन मतलब कौन, करे, करे मतलब करना। यानी कि कबीर रैदास पहले पद में या पहले पंक्ति में कहते हैं कि हे स्वामी, हे ईश्वर, हे भगवान, आपके बिना मेरे ऊपर कृपा कौन करेगा, क्योंकि भगवान ही, ईश्वर ही, हाँ, मनुष्य के ऊपर क्या करते हैं, कृपा करते हैं। और प्रभु आपके बिना कौन कृपालु है। ये इस ईश्वर संसार में, इस विश्व में कोई कृपालु है तो वो आप है, यानी कि भगवान है, प्रभु है, ईश्वर है, और आप ही हमारे ऊपर क्या कर सकते हो, कृपा कर सकते हो। यदि आप नहीं हो तो हमारे ऊपर कृपा कौन करेगा, ऐसे पहले पंक्ति में कबीर रैदास कहते। गरीब निवाजू, गरीब निवाजू ये जो शब्द है, ये शब्द का अर्थ है यानी कि गरीब गरीबों के या दीन दुखियों पर दया करने वाला। गरीब निवाजू मतलब दीन दुखियों पर दया करने वाला। गुसैया मतलब प्रभु, स्वामी, ईश्वर, ऐसे वो कहते। प्रभु, स्वामी, ईश्वर, ऐसे वो कहते। सॉरी तो गुसैया मतलब प्रभु को कहा गया है, ईश्वर को कहा गया है, स्वामी को कहा गया है। मेरा माथे छत्रु धरे, माथे मतलब माथा, मस्तक, छत्रु छत, धरे मतलब धरना, यानी कि मेरे माथे पर छत्र धरना। तो दूसरे पंक्ति में कबीर रैदास कहते हैं कि आप गरीब यानी कि दीन दुखियों के ऊपर क्या करते हो, दया करते हो, और इसीलिए आप दीन दुखियों की क्या हो, स्वामी हो, प्रभु हो, ईश्वर हो, क्योंकि दीन दुखियों के ऊपर दया करने वाला कौन होता है, तो ईश्वर होता है, भगवान होता है। और आप ही वो ईश्वर हो, आप ही वो स्वामी हो, क्योंकि आप गरीब या दीन दुखियों के ऊपर क्या करते हो, दया करते हो। आप कृपालु हो, क्योंकि आप लोगों के ऊपर या गरीबों के ऊपर क्या करते हो, कृपा करते हो। और आपने मेरे माथे पर, मेरा माथे यानी कि मेरे मस्तक पर क्या किया है, कृपा की है, यानी कि मस्तक पर स्वामी होने का मुकुट मैंने क्या किया है, धारण किया है। यानी कि मुझ जैसे अछूत नीच जाति के लोगों के ऊपर हाँ, आपने क्या किया है, अपना छत्र रख दिया है। जिस प्रकार बच्चों आपको मालूम होगा कि राजा महाराजाओं के दरबार में उनके ऊपर छत पकड़ने के लिए कुछ लोग होते, उसी प्रकार कवि रैदास कहते हैं कि हे ईश्वर, हे स्वामी, आपने मेरे ऊपर क्या किया है, छत रख दिया है, और इसी कारण आपने मुझे राजाओं जैसे सम्मान प्राप्त करके दिया है। लोग मुझे सम्मान के साथ दिखा देख, देखते हैं, मेरा सम्मान करते हैं, और इसीलिए प्रभु तुम ही ऐसा काम कर सकते हो, क्योंकि गरीब दीन दुखियों के नीचे जाति के लोगों के ऊपर छत धरने का काम कौन करता है, तो ईश्वर करता है, भगवान करता है। और इसीलिए तुमने ही मेरे माथे के ऊपर क्या किया है, छत्र धरा है, रख दिया है। तीसरी पंक्ति है, जाकी छोती जगत कहू लागे ता पर तुम्ही डरे। जाकी छोती, छोती मतलब छुआछूत, यानी कि आपको मालूम है पुराने जमाने में छुआछूत किया जाता था। यानी कि उच्च वर्गीय लोग निम्न वर्गीय लोगों के साथ कभी भी नहीं बैठते थे, उनके पास नहीं आते थे, उनके साथ खाना नहीं खाते थे, तो उनके साथ छुआछूत मानते थे, यानी कि उनको छूने से हमारा धर्म भ्रष्ट हो जाता है, ऐसे उनका मानना था। यानी कि नीचे, निचले जाति के लोगों के साथ इस प्रकार छुआछूत की जाती थी। जगत को लोग ता, यानी कि इस जगत मतलब जग, विश्व, संसार, इस जग के, इस विश्व के, इस संसार के जो लोग हैं वो मेरे पास आने के लिए भी डरते थे, मैं मुझसे छुआछूत वो रखते थे, यानी कि मुझसे कोई भी रिश्ता नहीं रखते थे। पर तुम ही डरे, यानी कि तुमने ही मेरे ऊपर छत्र क्या किया है, रख दिया है। और वो छत्र कैसे दिखाई देता है, तो जैसे मैंने राजाओं की तरह मुकुट पहना है, इसी प्रकार वो छत्र दिखाई देता है। और इसी कारण, यानी कि तुम्हारे कारण, हम्म, तुमने जो कृपा मेरे ऊपर की है, तुमने जो छत्र मेरे ऊपर रख दिया है, इसीलिए मेरे, मेरा जो सम्मान है वो सम्मान क्या हुआ है, बढ़ गया है। यानी कि जो संत लोग होते हैं या जो ईश्वर होता है या जो भगवान होता है, वो सबके ऊपर, वो अमीर हो, गरीब हो, निचले जाति का हो, उच्च जाति का हो, सभी लोगों के ऊपर वो क्या करते हैं, दया करते हैं, कृपा करते हैं, छत्र रख देते हैं। इसी प्रकार इस तीसरे पंक्ति में कवि रैदास हमें बताते। चौथे पंक्ति में कवि कहते हैं, निचहु ऊंच करे मेरा गोविंदु काहू ते न डरे। निचहु, निचहु मतलब निचले जाति का, हाँ, ऊंच करे, ऊंच करे मतलब ऊंचा करना या सम्मान प्राप्त करना। मेरा गोविंदु, गोविंदु मतलब स्वामी, ईश्वर, ये कहा है, काहू ते न डरे, यानी कि हे ईश्वर, हे स्वामी, हे भगवान, मैं नीच जाति का था। तो आपको मालूम होगा कि रैदास कौन थे, तो चर्मकार थे, यानी कि जूते सिलने का काम जो लोग करते हैं उन्हें चर्मकार कहते हैं। तो रैदास भी उन्हीं में से एक थे, और उन्हीं में से एक होने पर भी ईश्वर ने, भगवान ने उनके ऊपर कृपा की थी, उनके ऊपर छत्र रख दिया था। और इसीलिए वो कहते कि मेरे, मैं निचले जाति का होने पर भी आपने मुझे ऊंचा सम्मान प्राप्त करके दिया है, और मैं निचले, नीच प्राणी होने के बावजूद भी उच्च सम्मान प्राप्त करने के कारण मेरा सम्मान अभी बढ़ गया है, ऐसे कवि रैदास यहाँ हमें बताते हैं। और वो आगे कहते हैं कि हे प्रभु, हे गोविंदु, हे स्वामी, तो तुम्हारा, तुम होने के कारण मैं किसी से नहीं डरता हूँ।
कबीर रैदास अगले पंक्ति में कहते हैं, नामदेव कबीरु तिलोचनु सदना सैन तरे, कही रविदास सुनुहु रे संतहु हरिजीवु ते सबे सरे। अभी यहाँ संतों के कुछ नाम बताए गए, जैसे कि नामदेव, आपको मालूम है महाराष्ट्र के महत्वपूर्ण संत माने जाते हैं नामदेव। कबीर, यह भी एक महत्वपूर्ण संत है जो उत्तरी भारत में उनका जन्म हुआ था। कबीर के पद हमने कहीं पढ़े हैं, जैसे कि कांकर पत्थर जोरी से मस्जिद गई बनाई, ता चढ़े मुल्ला बांग दे का बहरा हुआ खुदाई। यानी कि कबीर भी अपने पद में यही बताते हैं कि हम मंदिर मस्जिद में जाकर क्या करते हैं, जोर जोर से चिल्लाते हैं, तालियां बजाते हैं, हाँ? और भगवान को जगाने की कोशिश करते हैं। लेकिन वो कहते हैं कि इस मंदिर में, इस मस्जिद में, इस गुरुद्वार में, इस में भगवान नहीं है। तो भगवान का है तो भगवान इंसान में है, भगवान हर एक प्राणी में है, भगवान हर एक चीज़ में है। ऐसे कबीर ने अपने दोहों के द्वारा वो बताने की कोशिश की। तो वो कबीर, ये कि कबीर का नाम यहाँ दिया गया है। त्रिल त्रिलोचनु, त्रिलोचनु ये भी एक क्या है, संत है। त्रिलोचन जैसे सामान्य व्यक्ति था, तो उनके ऊपर भी भगवान ने क्या किए है, दया की है, कृपा की है, और वो भी एक महान संत बने। सदना, सदना एक कौन था? तो सदना एक कसाई था। कौन था? कसाई था। और सैनु, सैनु मतलब वो भी एक नाई था। लेकिन नामदेव हो, कबीर हो, त्रिलोचन हो, सदना हो, सैन हो, तो इन सब सामान्य व्यक्तियों के ऊपर भगवान ने, ईश्वर ने क्या की है, कृपा की है, हाथ रख दिया है। तो ये भी इस संसार से क्या हो गए, तैर गए, तैर गए, है ना। यानी कि उन्होंने अपनी अच्छी तरह से जिंदगी बिताई, है ना। उनका आज भी नाम हम लेते हैं, संत नामदेव कहते हैं, संत कबीर कहते हैं, संत त्रिलोचन कहते हैं, संत सदना कहते हैं, संत सैनू कहते हैं। कई संत होकर गए, जैसे कि संत तुकाराम कहते हैं, संत जनाबाई कहते हैं, संत मुक्ताबाई कहते हैं। यानी कि ऐसे कई संत होके गए हैं जिनके ऊपर भगवान ने, ईश्वर ने, स्वामी ने क्या किया है, हाथ रख दिया है। और ये सभी संत भगवान के कारण, ईश्वर के कारण अपने ही सांसारिक जीवन में तर गए। उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया और ज्ञान के आधार पर समाज को मार्गदर्शन किया, समाज को सही रास्ता दिखाया। और कवि संत रैदास अंतिम पंक्ति में कहते हैं, कही रविदास सुनुहु रे सतहु, यानी कि वो कहते कि मैं कह रहा हूँ, रविदास मतलब रैदास, यानी कि मैं रैदास कह रहा हूँ, ए संत लोग, सज्जन लोग, तुम सुनो, हम्म, हरि जीवते सबे सरे। हरिजीव मतलब जो हरि जी से, यानी कि जो स्वामी है, हरि जो है, हरि सब कुछ करने में समर्थ है, यानी कि जो ईश्वर है वह सब कुछ कर सकता है। ईश्वर के बिना कोई काम नहीं कर सकता, यानी कि वे कुछ भी करने में सक्षम है। तो इस पद में कवि रैदास हमें यही बताना चाहते हैं कि भगवान का महिमा, भगवान का महत्व बहुत ही बड़ा है। भगवान के बिना कोई भी कार्य संभव नहीं है, यानी कि भगवान ही हमारे ऊपर हाथ रख देते, छत रख देते, हमारे ऊपर दया करते हैं और इसीलिए हमें भगवान को मानना चाहिए। तो हे प्रभु, तो इस पद में कवि रैदास कहते हैं कि हे प्रभु, आपके बिना कौन कृपालु है? आप गरीब तथा दीन दुखियों पर दया करने वाले हैं। आप ही ऐसे कृपालु स्वामी है जो मुझे से अछूत और नीचे के माथे पर क्या किया है, राजाओं जैसा छत्र रख दिया है। आपने मुझे राजाओं जैसे सम्मान प्राप्त कर दिया है। मुझ पर आपकी असीम कृपा है और आपके कारण ही मुझे सम्मान प्राप्त हुआ है। हे स्वामी, हे ईश्वर, हे भगवान, आपने मुझ जैसे नीच प्राणी को इतना ऊंचा सम्मान प्राप्त करके दिया है। आपकी दया से ही जो नामदेव है, कबीर है, त्रिलोचन है, जो त्रिलोचन है, कबीर जैसे जुलाही, त्रिलोचन जैसे सामान्य, सदना जैसे कसाई और सैन जैसे नाई को क्या किया है, आपने संत बनाया है और इनका जीवन अच्छा बनाया है। उन्हें उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया है। अंतिम पंक्ति में कबीर रैदास यही बताते हैं कि हे संतो सुनो, हे सज्जनों सुनो, हरि जी सब कुछ कर सकते हैं, वे कुछ भी करने के लिए समर्थ है, सक्षम है और इसीलिए हमें भगवान को मानना चाहिए, क्योंकि भगवान के बिना कोई भी कार्य नहीं कर सकते। तो बच्चों, आपको मालूम होगा कि जब कोई हम कार्य, नया कार्य करने के लिए शुरुआत करते हैं तो पहले हम क्या करते हैं, ईश्वर की पूजा करते हैं, भगवान की पूजा करते हैं, भगवान का नामस्मरण करते हैं और अपने कार्य को शुरुआत करते हैं। क्यों? क्योंकि इस कार्य में, उस काम में कोई रुकावट ना आए, कोई बाधा न आए, इसीलिए हम प्रथम या पहले क्या करते हैं, हाँ, ईश्वर की आराधना करते, पूजा करते हैं, नाम जप करते हैं। तो इसी प्रकार कई कवि रैदास इस दूसरे पद में हाँ, भगवान का, स्वामी का, ईश्वर का जो महत्व है वह महत्व बताने की कोशिश करते हैं। तो इसी प्रकार कवि रैदास ने इस दो पद में ईश्वर के बारे में कुछ जानकारी देने की कोशिश की है। आपको कोई आशंका हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर भेज सकते हो। तब तक के लिए धन्यवाद।